नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम प्रोफेसर satyajit rath के साथ फिर चर्चा करेंगे covid-19 की। इस वक्त जो दौर है हमारे देश में, वो कहाँ तक पहुँचने के पहुँच रहा है, कहाँ तक पहुँचने की संभावना है और उसके बारे में हम क्या कर सकते हैं। सत्यजीत, अगर हम देखें आज की तारीख में, अगर हम देखें जिस रफ्तार से ये covid-19 की बढ़ोतरी हो रही है, ये सबसे ज़्यादा है। पहले बार की जो पीक थी उससे काफ़ी आगे हम पहुंच चुके हैं। उस वक्त करीब एक लाख के पास पहुंच गया था, अभी हम डेढ़ लाख क्रॉस कर चुके हैं और जिस रफ्तार से जा रहे हैं तीन चार दिन में शायद दो लाख तक पहुंच जाएगी। तो इसको देखते हुए ये कह सकते हैं कि इस वक्त हम काफ़ी नाजुक स्थिति में हैं और देख रहे हैं कि बहुत बहुत शहरों में, प्रदेशों में, रूरल सेंटर्स की बात तो छोड़ ही दीजिए, हॉस्पिटल, अस्पताल, वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन, ये मुआयना कराना मुश्किल हो रहा है, मिल नहीं रहा है। तो काफ़ी क्राइसिस इस वक्त है। और जो एक पहले एक तस्वीर दी गई थी सुपर मॉडल के जरिए कि शायद फरवरी के बाद ये ख़त्म हो जाएगा, ये बिल्कुल सरासर गलत निकला है। तो आपका इस रफ्तार को देखते हुए क्या लगता है कि हमारी क्राइसिस अगले दो तीन हफ्ता और बढ़ेगी? हालांकि भविष्यवाणी करना हमने पहले भी कर चुके, कह चुके हैं, संभव नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा हम दस दिन आगे की बात कर सकते हैं, पर बहुत प्रांतों में कर्व की फ्लैटनिंग नहीं नजर आ रहा है। पर ये खुशखबरी थोड़ी सी है, थोड़ी सी खुशखबरी की झलक कह सकते हैं। जो बड़े शहर काफ़ी प्रभावित थे covid-19, खासतौर से महाराष्ट्र में, उनमें थोड़ी सी फ्लैटनिंग ऑफ द कर्व जिसे कहते दिखाई पड़ रही। तो आपको क्या लग रहा है इस वक्त अगला एक दो हफ्ते के हालत क्या क्या रहे होने वाला है?
जी, सच्चाई तो ये है कि जहां पे सबसे ज्यादा प्रभाव था इस बार की कोविड का, जैसे कि महाराष्ट्र में, वहां पिछले हफ्ते भर से पचास से साठ हजार के दरमियान हर दिन के आंकड़े ऊपर नीचे हो रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो तेज रफ्तार से बढ़ंत हम देख रहे थे वो महाराष्ट्र में लग, लग रहा है कि थोड़ी कम हो रही है। ये अच्छी बात है और ये और ही अच्छी बात है इसलिए कि महाराष्ट्र के जो आंकड़े थे वो देश के आंकड़ों के चालीस पचास फीसदी आंकड़े थे। तो महाराष्ट्र में अगर थोड़ी बढ़ंत में कमी दिखाई दे रही है तो ये अच्छी बात है। लेकिन इसमें दूसरी ओर से भी हमने देखना ये है कि छह आठ महीने पहले जो फैलाव हुआ था वो चंद शहरों में, चंद इलाकों में, चंद जगहों में था। आज का जो फैलाव है वो बहुत ज्यादा देश के हर कोने में, गांव गरौंदों में, ना, ना ही सिर्फ शहरों में, हर जगह प्रभाव दिखाई दे रहा है। तो इसलिए महाराष्ट्र के आंकड़े उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहे, ये अच्छी बात है, लेकिन और कई जगहों में और कई इलाकों में आंकड़ों की बढ़-, बढ़न सरासर जारी है। तो उस वजह से, उस फैलाव के विकेंद्रीकरण की वजह से हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि अगले महीने भर में ये प्रभाव तकरीबन बढ़ते जाने की ही संभावना दिखाई दे रही है।
तो आप जो बात कर रहे हैं इसमें से एक बात तो साफ नजर आ रहा है कि इस बार काफी प्रभावित, कह सकते हैं कि इस, इस वक्त महामारी की प्रभाव काफी डिस्ट्रीब्यूटेड है, काफी फैला हुआ है। पहले थोड़ी बहुत पॉकेट्स पे केंद्रित था, डेंस पॉपुलेशन जहां था, शहरों में खास तौर से डेंस पॉपुलेशन में ज्यादातर था और वो काफी इफेक्टेड थे। पर इस बार अभी जो है शहरों में भी, जैसे दिल्ली में हो, महाराष्ट्र, पुणे में हो, मुंबई में हो, पर उसका प्रभाव काफी विस्तृत है और इस वजह से संख्या इतनी बड़ी, बड़ी संख्या में अब हम नंबर देख रहे हैं, लोग बीमार पड़ रहे हैं। और अगर हमारी जो कोविड ट्रैकर मैप्स है उसमें अगर एक नज़र डालेंगे तो उसमें देखेंगे कि बहुत प्रदेशों में रफ्तार जारी है और वहां पर कोई फ्लैटनिंग नजर नहीं आ रहा है। तो ये जो है लग रहा है कम से कम अभी जो आपने कहा कुछ दिन तक ये रफ्तार रहेगी। अभी हमारा डबलिंग रेट जिसे कहते हैं कि पिछले 10-12 दिन में संख्या कितनी बड़ी है, तो डबलिंग रेट डबल होने की नंबर दिन के हिसाब से 10-12 दिन में डबल हो रही है। ये थोड़ी सी चिंताजनक है क्योंकि इस रफ्तार से हमारी पहले जो पीक था हमारा वो नहीं था, इससे भी तेजी के रफ्तार से इस वक्त बढ़ रही है। वहां पर इनिशियल फेज पे इस रफ्तार से बढ़ रहा था, पर इसके बाद जब नंबर्स काफी हो गए थे इस रफ्तार से बढ़ नहीं रहा था। और आप सही कह रहे हैं कि इस बार विस्तार इसका ज्यादा है, डिस्ट्रीब्यूशन इसका काफी वाइड है। पहले इसका डिस्ट्रीब्यूशन इतना वाइड नहीं था, नहीं था, वही है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त हम तो एक चीज और देख रहे हैं कि कुछ जगहों पे पॉजिटिविटी रेट जो है वो काफी हाई है। इसका मतलब कि टेस्ट जो हो रहे हैं ज्यादा काफी उसमें पॉजिटिव निकल रहे हैं, ये भी एक चिंता की बात है। तो इसका मतलब टेस्टिंग तो बढ़ाना पड़ेगा और टेस्टिंग बढ़ाने के बाद भी आप शायद देखेंगे पॉजिटिविटी रेट काफी हाई मिलेगा। तो एक तो ये सभी आंकड़े बताते हैं कि इस वक्त हम नाजुक स्थिति में है, पर इससे उभरने के लिए इस वक्त हमारा क्या कार्यक्रम क्या होना चाहिए?
तो इसमें एक और बात बड़ी चिंता की है प्रवीण, और वो ये है कि हालाँकि इस बार का फैलाव काफी विकेंद्रित है, काफी विस्तृत है, हर इलाके में, हर जिले में तकरीबन कुछ न कुछ प्रभाव और प्रभाव की बढ़ंत दोनों देखने को मिल रहे हैं। इसके परिणाम स्वरूप ये हो रहा है कि जहाँ खास करके छोटी शहरों गाँव में जहाँ वैद्यकीय सुविधाएँ सही नहीं हैं, वहाँ प्रभावित रुग्णों के लिए, बीमार व्यक्तियों के लिए जो अस्पताल चाहिए, अस्पताल में ऑक्सीजन की, की बेड्स चाहिए, उसका इंतजाम चाहिए, वेंटिलेटर्स चाहिए। आठ महीने पहले के फैलाव में, हालाँकि शहरों में फैलाव बहुत ज्यादा अरसे में था, तो कुछ हद तक अस्पताल शहरों में मौजूद है, सुविधाएँ हाथ में हैं। अब ये हाल है कि जिले जिले में भगाए भगाए बीमार लोगों को, कोविड से बीमार लोगों को शहरों तक ले जाना पड़ रहा है और शहरों की स्वास्थ्य सुविधाएं इतनी उन पे दबाव आ रहा है कि वो काफ, काफी नहीं पड़ रही। तो ये एक बहुत बड़ी चिंता की बात है। और इसके साथ साथ विकेंद्रीकरण का, इस इस फैलाव के विकेंद्रीकरण का और एक अंग है, और वो ये है कि जैसे स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पर दबाव आ रहा है, वैसे बगैर कोविड स्वास्थ्य व्यवस्था मुहैया होना ये भी कम होने लगा है। तो हर तरीके से इस बार की जो बढ़ंत है, जो रफ्तार है, जो फैलाव है, वो पिछली बार से और ज्यादा चिंताजनक है।
आप कह रहे हैं कि पब्लिक हेल्थ सिस्टम की जो तैयारी होनी चाहिए था, क्योंकि हमें पहले संकेत मिल चुका था कि अगर कोविड-19 की फैलाव फैलाव बढ़ेगी तो हमें क्या-क्या करना चाहिए, उसकी कोई तैयारी हमने नहीं की। और बल्कि वो हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, एक सुपर मॉडल, तथाकथित सुपर मॉडल के नाम पे हमारा एक भ्रांति जो था कि शायद फरवरी तक सब कुछ ठीक हो जाएगा, और बिल्कुल उसका विपरीत मार्च से मार्च से होना शुरू हुआ। उसके लिए कोई तैयारी हमने की नहीं थी और उसकी जो तैयारी और एक होनी चाहिए थी वो भी अब साफ नजर आ रहा था कि उस वक्त आपको मोहलत मिल चुका था, वक्त मिल चुका था, आपको vaccine की कम से कम उत्पादन करने की जो सुविधाएँ देनी चाहिए थी, जो जोर आपको देनी चाहिए थी, उसने आपने नहीं दिया, बल्कि सीरम इंस्टीट्यूट में आपने जाके अपना शक्ल दिखा दिया, आपने भारत बायोटेक को पीठ थपथपा दिया, उसको इमरजेंसी यूज का आपने बिना डेटा के उसको आपने अनुमति दे दी क्लिनिकल ट्रायल बोर्ड में vaccine वैक्सीनेट करने की। और आपने सोचा क्योंकि ये तो खत्म हो गया, हमारे पास बहुत वक्त है तो हम आराम से सब कुछ कर लेंगे। तो वो जो मिसकैलकुलेशन था वो भी आज साफ नजर आ रहा है, क्योंकि अब vaccine आपके पास स्टॉक ज्यादा है नहीं और बहुत आप इसको बढ़ा नहीं सकते, क्योंकि उत्पादन करने की क्षमता सीरम इंस्टीट्यूट की एक स्तर पे जाके अटक गया है और वो बाहर अब एक्सपोर्ट भी नहीं कर रहे, दूसरे देशों की जो मांग है उसको भी अब पूरा नहीं कर रहे हैं। और आपके पास सबसे ज्यादा दुनिया में vaccine उत्पादन करने का क्षमता होने के बावजूद कोविड-19 vaccine की आपकी उत्पादन बढ़ाने के सरकार के तरफ से कोई कदम नजर नहीं आ रहा है। अदर पूनावाला ने कई बार कह चुका है कि हमें 3000 करोड़ एडवांस ऑर्डर्स दी जाए तो हम इसको रैंप अप कर सकते हैं, अपने अपने बूते पे एट कॉस्ट वर्चुअली दे रहे हैं, कितना रैंप अप करेंगे। दूसरे कंपनियों की काफ़ी उत्पादन के लिए काफ़ी डील्स साइन हो चुकी है, जॉनसन जॉनसन के साथ बायोलॉजिक ई की आपके आ, कम से कम 5 कंपनी हिंदुस्तान में है sputnik V की vaccine की उन्होंने दस्तखत कर चुकी है उत्पादन करने की, उनको अनुमति अभी तक नहीं मिल रही है। ये सब देखते हुए नहीं लगता आपको जो पहले के जो काम हमारी होनी चाहिए थे सरकार की तरफ से प्रोएक्टिवली, वो हमने किया नहीं था। अब जो है अब, अब पूंछ पकड़ने के लिए भाग रहे हैं किसी चीज का।
तो प्रबीर, ये तो हमारी सरकार का एक रुख पिछले साल भर में यूँ रहा है कि लगी प्यास तो चले कुआँ खोदने।
तो अब ये देखिए कि आज हालात ये हैं, सिर्फ टीकों की, vaccines की बात नहीं, आज हालात ये हैं कि ऑक्सीजन की उपलब्धि कम हुई है, यहाँ तक कि अब जाके कंपनियों को कहा जा रहा है कि औद्योगिक उत्पादन के लिए ऑक्सीजन को इस्तेमाल करना बंद करो, क्योंकि स्वास्थ्य सेवाओं के लिए बेहद जरूरी है। इसे मैं जो कह रहा हूँ कि लगी प्यास और चले कुआँ खोदने, पहले से इंतजाम करने की कोई लगता है जैसे सोची ही नहीं। हर बार ये सोचते गए कि आते महीने दो महीने में समस्या खत्म हो जाएगी। vaccines का, टीकों का मसला बिल्कुल यही है। अब टीकों के लिए ये जाहिर था कि सारे देश को टीके मुहैया करने पड़ेंगे। ये भी जाहिर था कि टीकों का निर्माण निजी क्षेत्र में होना है। साल भर है आपके पास, आपकी जो अपनी औद्योगिक उपलब्धियाँ हैं, फैसिलिटीज हैं, रिसोर्सेस हैं, जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं ड्रग vaccine बनाने वाली, उनको सक्ष-, उनका सक्षमीकरण करते साल भर में बनाने के लिए, तो ये नहीं हुआ। अच्छा, वो छोड़िएगा, जो निजी निर्माता हैं उनके साथ बातचीत से कुछ एक हिस्सेदारी बना लेते कि भैया साथ में काम करेंगे, आप बताओ क्या चाहिए, थोड़ा बहुत पैसा हम पहले लगा देंगे इसमें, लेकिन आप ये सारी क्षमताएँ निर्माण कर लो अपने आप में, और आपको जो पार्टनरशिप्स चाहिए बाहर के vaccine निर्माताओं से, उसमें भी हम मदद करेंगे। जो ब्रिजिंग ट्रायल्स चाहिए उन, उन, उनको, उन, उनके लिए भी सुविधापूर्ण मदद कर देंगे। इसमें से इस सरकार ने ये नहीं लग रहा कि कुछ भी किया, बाजार पे छोड़ दिया कि बाजार देख लेगा। वैसे भी हमारे लिए तो बहुत बड़ी समस्या नहीं है, क्योंकि पिछले साल जो हमारा एक शिखर आया था आंकड़ों का, वो तो चला गया। अब तो हमें कोई ऐसी अवस्था नहीं है कि सख्त जरूरी है, अभी जरूरी है, तो होने दीजिएगा बाजार के जरिए। इसी दृष्टिकोण से सरकार इस समस्या के साथ पेश आया है और नतीजे हम देख रहे हैं कि हर रोज राज्य और केंद्र सरकारों में तू तू मैं मैं हो रही है, ये कह के कि कितने टीके हैं, कितने भेजे गए हैं, कितनों की जरूरत है, क्या है, कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है, कौन उस किस पे क्या इल्जाम लगा रहा है। ये केंद्र सरकार को शोभा नहीं देता।
और इसका मूल, इसकी पूरी बुनियाद केंद्र सरकार के इस रवैये में है कि ये समस्या छोटी समस्या है, छोटे अरसे की समस्या है और बाजार पे छोड़े तो बात बन जाएगी।
सत्यजीत, इस पर मैं दो चीज जोड़ना चाहूँगा। एक तो ये है कि पहले से हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ का न, जो नजरिया रहा है हेल्थ को कैसे, पब्लिक हेल्थ को कैसे मुहैया कराएँगे, उसके जगह पर एक पुलिसी कैसे करेंगे, ये रहा है, जिसको कहते हैं एक लॉ एंड ऑर्डर इशू की तरह इसको ट्रीट करना। और ये दूसरी बात आपकी जो रही है, ये एक ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता, प्लानिंग, ये चीजें आज की तारीख पे सरकार के लिए ये सही शब्द नहीं है। ये कोई कहता है तो एंटी नेशनल करार दी जाती है। इसीलिए कोई ये सवाल नहीं उठा रहा है कि आपको टीके की प्रबंध करने के लिए क्या प्लानिंग आपके पास था। अब सिर्फ आंकड़े देखिए, आप खुद ही कह रहे हैं कि हम इस वक्त 40 लाख टीका दिन में दे रहे हैं, तो इसका मतलब है 30 दिन में you will be giving 120 million, 120 million टीका आप देंगे। और सीरम इंस्टीट्यूट को इस वक्त कैपेसिटी 60 मिलियन की है, भारत बायोटेक की कैपेसिटी इससे भी काफी कम है। तो आप तो इस, इस रफ्तार मेंटेन करने की स्थिति में भी नहीं होंगे। और अगर उत्पादन सीरम इंस्टीट्यूट को बढ़ाना है, जादू का कोई छड़ी तो है नहीं उनके पास कि आपने घुमाई और डबल हो गई प्रोडक्शन। तो ये चीजें इसीलिए होता है कि आप, आप इस हर चीज में आपने आईएएस, आईपीएस से ऐसे लोगों को बिठा रखे हैं जिनको लगता है कि छड़ी घुमाने से अपने आप लोग काम करेंगे, हमें इसमें शिरकत करने की, भागीदारी करने की जरूरत नहीं है। तो एक जो एक प्लानिंग की, कोऑपरेटिव विजन की जो जरूरत थी वो नहीं आया है, वो तो साफ है। तो तीसरी बात आपसे सवाल करना है कि आज ये सारी कंपनियाँ ये भी कह रहे हैं कि हमें अमेरिका से चीजें चाहिए, उसको भी सरकार की इंटरवेंशन चाहिए, क्योंकि डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट के तहत उन्होंने अपना एक्सपोर्ट कम कर दिया इन वाइटल इंटरमीडिएट चीजें जो हमारे लिए जरूरी है। और इसमें रेड्डीज लेबोरेटरी जो काफी एक प्रसिद्ध संस्था है, वो sputnik V की ट्रायल्स, ब्रिजिंग ट्रायल्स करा के डेटा दे के, इसकी भी चार बार शायद वो डेटा दे चुके हैं, इसकी भी क्लियरेंस नहीं मिल रहा है। जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल जैब जो vaccine है, एक ही टीका देना पड़ता है, उसकी वहाँ पर तो क्लिनिकल ट्रायल्स हो गया है। इसको जल्दी कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं, बनाने की इसकी कोलैबोरेशन है बायोलॉजिकल ई के साथ कोलैबोरेशन है, वो भी काफ़ी बड़े पैमाने में बना सकते हैं। 600 मिलियन डोज उत्पादन करने की क्षमता उनके पास है। इसके बारे में कोई बातचीत नहीं हो रही है, सिर्फ़ बातचीत हो रही है कि कहाँ कितना vaccine हम दे रहे हैं और स्टेट गवर्नमेंट्स कैसे ठीक नहीं चल रहा है। तो क्या लगता है हमारी देश की फोकस जो है इस वक्त सरकार के पास ये जानी चाहिए, लोग सवाल करें कि vaccine के लिए आप क्या कर रहे हो। हालाँकि हम पहले भी कह चुके हैं इस चीज़ को, आप भी कह चुके हैं, vaccine से इस वक्त ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला होने वाला है, क्योंकि इस वक्त जो है हमें पब्लिक हेल्थ को दूसरी नज़रिए से देखना पड़ेगा, अस्पताल, ऑक्सीजन, लोगों को कैसे मे मे भी जहाँ पर ज़्यादा क्राइसिस है वहाँ पर और भी हॉस्पिटल, टेम्पररी हॉस्पिटल्स आप क्रिएट करें, ये सब चीज़ें हैं। पर वैक्सीनेशन जब तक नहीं होगा तब तक महामारी काबू में हम नहीं ला पाएँगे, ये तो साफ। तो हमारी इस वक्त फोकस जो है vaccine पे जाना चाहिए अगले अगले स्तर के लिए, आज के लिए नहीं, अगले वक्त के लिए।
तो तो बिल्कुल सही कहा आपने। मैं सिर्फ़ इतना जोड़ना चाहूँगा इसमें कि सरकार का जो रवैया रहा है वो पूरे के पूरा पूंजीवादी व्यवस्था में जो होगा बिल्कुल वैसा है। और जो उसकी त्रुटियाँ हम देख रहे हैं, जो उसकी खामियाँ और कमियाँ देख रहे हैं, वो सारी की सारी पूंजीवादी दृष्टिकोण की खामियाँ और कमियाँ।
मैं सिर्फ इतना ही जोड़ना चाहूँगा, पूंजीवादी व्यवस्था में थोड़ी सी अकल अगर इस्तेमाल करते तो पूंजी कम से कम, जैसे आप बहुत सारे कंपनियों को देते हो बैंकों से, आप बहुत सारे कंपनियों के दूसरे तरह ऑर्डर्स देते हो, तो एडवांस देते हो, उस तरह भी आप कर सकते थे। पूंजीवादी व्यवस्था के अंदर भी कुछ चीजें की जा सकती थी। विश्वास अगर आपको सिर्फ पूंजीवाद में भी है, वो भी आपने नहीं किया। ये, ये एक दूसरी सवाल जो हमारे सरकार के सामने होनी चाहिए। और आदर पूनावाला जब कहते हैं तीन हजार करोड़ की हमें दिया जाए, वो तो पूंजीपति पूंजीवादी दृष्टिकोण से ही कर कह रहा है। और इसीलिए बैंक भी है हमारे, अब बैंकों की पैसा कहाँ कहाँ गया उस उस पर हम बातचीत नहीं करेंगे आज, पर इसको देखते हुए लगता है कि पूंजीवादी दृष्टिकोण भी प्लानिंग का विपरीत नहीं है। और ये चीज जो है सरकार को शायद प्लानिंग कमीशन पे फिर थोड़ी सी वापस आना चाहिए, ना कि नीति आयोग में जो एक कंसल्टेंसी विंग है इस वक्त सरकार की।
आज के लिए इतना ही। हम सत्यजीत के साथ ये बातचीत और भी जारी रखेंगे, क्योंकि लगता है महामारी का प्रकोप देश से जल्दी जाने वाला नहीं है। इसीलिए ये हमारा एक हर हफ्ते की बातचीत चलती रहेगी। पहले अभी देखें कोविड-19 का क्या स्थिति होती है और इसके बाद हम दूसरे इश्यूज को भी इस पे लगा आपके सामने लाएंगे। धन्यवाद NewsClick को देखने के लिए। हमारे साइट पे आइएगा, हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर देखिएगा।